उसका थर्मामीटर गाय का गोबर है जो सामने में रख देता है और कहता है इसको प्रणाम करो। जब गाय के गोबर को जब हम प्रणाम कर लेते हैं, डॉक्टर इंजीनियर डिग्रीधारी लोग, अनपढ़ की बात छोड़िए, बाल बच्चा पढ़ने में तेज है, आ तो दू गो तो मिला जुला कर ठीक है, एगो तो समझिए गोबर गणेश है। gober ganesh ka matlab mahamurkh है। देखिए, मेरा सोच तो ये है कि हम पूरे देश को जगा दें, लेकिन हम देश को क्या जगाएंगे? हमारा बिहार ही नहीं जग रहा है। बार बार कहते हैं कि कोई म, बात करो, कुछ काम करो, उस पर तर्क जरूर करो, कुछ बोलने करने से पहले सोचो, लेकिन कुछ सोचने के लिए तैयार नहीं है लोग। लोग इंसान में अछूत, पत्थर में भगवान, ये ढोंग ढकोसला पाखंड में फंसा हुआ है। हम तो देखते हैं जैसे कोई बीमार व्यक्ति को डॉक्टर देखने जाता है, सबसे पहले उसका गर्मी चेक करता है, जिसके शरीर में कितना गर्मी है तो थर्मामीटर लगाता है, और थर्मामीटर लगाने के बाद उसको कहता है जो बुखार है ये दवा इनको ज़रूरी है, तो थर्मामीटर से उसको चेक किया। और चालाक लोग, धूर्त पाखंड जो है, हम अनपढ़ की पढ़े लिखे लोगों को, बेवकूफ़ दोनों को, उसका थर्मामीटर गाय का गोबर है जो सामने में रख देता है और कहता है इसको प्रणाम करो। जब गाय के गोबर को जब हम प्रणाम कर लेते हैं, डॉक्टर इंजीनियर डिग्रीधारी लोग, अनपढ़ की बात छोड़िए, तो हमारा इंटरव्यू तखने वो समझ गया जिसको कुछ भी कहेंगे एक बात भी काट नहीं करेगा, तर्क नहीं करेगा। और वो श्री गणेश का से शुरू करता है, जहाँ भी जाता है श्री गणेश, और श्री गणेश गणेश बनाता है गोबर। किसी को आप पूछिए बाल बच्चा पढ़ने में तेज है, आ तो दू गो तो मिला जुला कर ठीक है, एगो तो समझिए गोबर गणेश है। gober ganesh ka matlab mahamurkh है, और gober ganesh श्री गणेश का मतलब होता है झूठ शुरू, श्री गणेश का मतलब बेवकूफ़ी शुरू। इस पर हम दो मिनट समय आपको लेना चाहते हैं ये श्री गणेश का मतलब झूठ शुरू कैसे है। तो अभी हर लोग चाहते हैं हम अपने बच्चे को शिक्षित करें, लेकिन अपने औकात मुताबिक ने शिक्षा भी देगा। जिसको कोई व्यवस्था नहीं है वो खिचड़ी वाला विद्यालय में भेजता है, सरकारी विद्यालय में। जिसको जो मेहनत मजदूरी करता है वो कॉन्वेंट में भेजता है, और संपन्न लोग आवासीय में दे देते हैं। तो ये आवासीय का बच्चा किसी घर में कोई फंक्शन रहेगा तब बच्चा को बुलाता है। तो घर में फंक्शन था तो अपना पोता को बुलाया, और पोता जब घर पर आया तो कहा देखो अमित, तुम पर छः हज़ार का महीना खर्च है, तुमसे हम कुछ जानना चाहते हैं कि तुम क्या सीख रहा है विद्यालय में, इसलिए तुम एक कहानी कहो हम लोग सुनेंगे। कल के नहीं दादाजी आप कहानी कहिए हम सुनेंगे। कल के नहीं तुम कहानी कहो हम सुनेंगे। कहा मजदूर के बच्चा सब बैठेगा चुपचाप तब कहेंगे, क्योंकि अमीर आदमी थे, मजदूर खेत में काम करता, बच्चा दरवाजे पर था। अमित के दादाजी कहते हैं सुनो तुम लोग बैठो, अमित कहानी कहता है तुम लोग सुनो।
सब बैठ गया। अमित कहानी कहना शुरू किया। कहा दादाजी हाल ही की कहानी है, एक सर जी विद्यालय में बता रहे थे, ये गेटमैन रेलवे फाटक लगाने खोलने का काम करता था। गाड़ी को आते देख गेटमैन फाटक लगा दिया। और जब गाड़ी नज़दीक आई तो एक पाँच साल का बच्चा उस पर खेलने दौड़ कर चल गया। गेटमैन किसी तरह दौड़ करके बच्चे को पकड़ लिया, बच्चा को खींच लिया, बच्चा तो बच गया, लेकिन गेटमैन का आधा शरीर पिछला धर काट के गर्दा छोड़ा दिया, मतलब मर गया। गाड़ी पास हो गई, वहाँ लोग भीड़ लग गया देखने वालों ने। लोग कहते थे देखिए कितना बच्चा अच्छा बेचारा गेटमैन, एक बच्चा को बचा लिया लेकिन अपने जान चला गया इसको। आहा। कुछ लोग कहा कि अभी भी कोई पिछला धर दे ना, हम इसको सर्जरी करके जिंदा कर सकते हैं। कोई भी पिछला धर देने के लिए तैयार नहीं हुआ। एक ग्वाला वहाँ छह भैंस चरा रहा था, उसको कहा गया कि एक भैंस दे दो, सर्जरी करके इसको जिंदा करेंगे। कल के नहीं, हमारा छः भैंस दूध देती है। वहाँ समझाया गया, दादाजी ये भैंस को दूध तुम दूह के ले जाना, पिछला धर दो, सर्जरी करके जिंदा कर दिया जाएगा और सुबह शाम तुम दूह के ले जाना, भैंस का कीमत भी मिल जाएगा। दादाजी भैंस वाला तैयार हो गया और पिछला धर काट के सर्जरी कर दिया। गेट में अभी ड्यूटी दे रहा है और सुबह शाम भैंस वाला दूध लेके जाता है दूध के। कल कह रहे पागल तुम भी है और तुम्हारा मास्टर भी पागल है। बाप बेटा का खून पड़ता है, जरूरत पड़ता ब्लड ग्रुप देख करके ग्रुप मिलता है तो पड़ता है तो नहीं पड़ता है, या बाप को बेटा वाला भी पड़ेगा तो ग्रुप टेस्ट होता है। आइए कैसे आदमी और भैंस को कैसे जोड़ दिया? कहा दादाजी आधुनिक युग है, विज्ञान कहाँ से कहाँ चला गया। जिस समय डॉक्टर और वैद्य इतना नहीं था, इतना विज्ञान विकास नहीं किया था, उस समय भी ऐसा होता था, अब क्यों नहीं होगा? कल के आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ। कहा दादाजी आप सवेरे नहा सोना कर धूप अगरबत्ती जो ईश्वर वाला को दिखाते हैं, क्या ऐसा हुआ था कभी? दादाजी का दिमाग ठनका और कहा उस गणेश का जो मूर्ति था उठाकर नीचे बाजार दिया और उनका दिमाग साफ हो गया।